नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग कुमार आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ आपके अपने शो पाँच का पंच में। चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। जैसा रोज अंदा होता है, नजरिया बहुत छोटी सी चीज है लेकिन इससे फर्क बहुत पड़ता है। चलिए हम आगे प्रश्नों की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहला प्रश्न, किस देश ने 150वीं जयंती को चिन्हित करने के लिए महात्मा गांधी के सम्मान में सिक्का जारी करने की योजना बनाई है? दोस्तों चार ऑप्शन है आपके पास, Spain, United Kingdom, South Africa या यूनाइटेड स्टेट। दोस्तों इसका सही जवाब है यूनाइटेड किंगडम। आगे हम देखते हैं, देखिए जैसा कि आप देख रहे हैं द रॉयल मिंट। ठीक है दोस्तों, ये रॉयल मिंट है क्या चीज? इसकी स्थापना सन 886 एडी में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर वेल्स में है। इसके सीईओ है एनी जोसेफ। ठीक है दोस्तों, इसका काम क्या है? ये यूनाइटेड किंगडम के लिए कॉइन्स, मेडल और बुलियन बनाता है। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना, ये एक गवर्नमेंट संस्था है। इसका, इसके ऑनर जो हैं वो है एच एम ट्रेजरी और इसका हेडक्वार्टर है लंदन में। एच एम का मतलब क्या है दोस्तों? एच एम का मतलब है हर मैजेस्ट्री ट्रेजरी। यह एक यूके का गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है जो कि पब्लिक फाइनेंस पॉलिसी, ध्यान रखना दोस्तों, पब्लिक फाइनेंस पॉलिसी और इकोनॉमी पॉलिसी बनाता है। ठीक है दोस्तों, अब महात्मा गांधी का ये सिक्का क्यों जारी कर रहा है? दोस्तों महात्मा गांधी ने अपनी शिक्षा जो है वो कहाँ पूरी की थी? लंदन में। ठीक है दोस्तों, महात्मा गांधी के विषय में, महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर 1869 में हुआ था और इनकी मृत्यु हुई थी 30 जनवरी 1948 को। ठीक है दोस्तों, ये कुछ जानकारी। अब महात्मा सर्वप्रथम संबोधन किसने किया था? महात्मा का संबोधन माना जाता है कि 1915 में राज्यवैद्य जीवराम कालिदास ने किया था, लेकिन इसमें दूसरा मत भी है। दूसरे मत के अनुसार स्वामी श्रद्धानंद ने 1915 में महात्मा संबोधन, और तीसरा मत भी है। तीसरा मत यह है कि श्री रविंद्रनाथ टैगोर ने भी महात्मा शब्द उपयोग किया था। और दूसरी एक महत्वपूर्ण चीज कि राष्ट्रपिता कहकर 6 जुलाई 1944 को सुभाष चंद्र बोस ने रेडियो से रेडियो से जो प्रसारण किया था रंगून से, उसमें उन्होंने एक शब्द अपनाया था राष्ट्रपिता। ठीक है दोस्तों, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, किस राज्य ने भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र विकसित करने की योजना बनाई है? चार ऑप्शन, हिम यानी बर्फ, बर्फीला, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम या उत्तराखंड। दोस्तों इसका सही जवाब है उत्तराखंड। चलिए देखते हैं, जैसा आप देख रहे हैं ये हिम तेंदुआ अब उत्तराखंड में कहाँ और कैसे बन रहा है। भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र उत्तरकाशी जिला, कौन सा दोस्तों? उत्तरकाशी जिला के भैरव घाटी पुल, भैरव घाटी पुल के पास लंका में स्थापित किया जाना है। ठीक है दोस्तों, और दूसरी बात, यह उत्तराखंड वन विभाग द्वारा संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी के साथ अपनी छह साल लंबी परियोजना के अंतर्गत बनाया जाएगा। ठीक है दोस्तों, उत्तराखंड के बारे में जैसा मैंने अपने पिछले वीडियो में भी कहा है, राजधानी दो है, गैरसैंण और देहरादून। ग्रीष्मकालीन कौन सी है? देहरादून। और शीतकालीन कौन सी है? गैरसैंण। भाषा हिंदी कही जाती है। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत, राज्यपाल बेबी रानी मौर्य और गठन 9 नवंबर 2000 को हुआ था। ठीक है दोस्तों, चलिए हम आगे बढ़ते हैं अपने तीसरे प्रश्न की ओर। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है दोस्तों, अब इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, 7 अगस्त, 2 अक्टूबर, 15 अगस्त या 30 जनवरी। दोस्तों इसका सही जवाब है 7 अगस्त। जैसा कि आप देख रहे हैं, हथकरघा हाथ से बनाए जाने वाला वस्त्र। ठीक है दोस्तों, इसको ध्यान रखना। वर्ष 1905 में 7 अगस्त को ही, कब? 7 अगस्त को ही कोलकाता के टाउन हॉल से स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत हुई थी और इसी दिन को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस के रूप में चुना गया था। ठीक है दोस्तों, अब ये कब से मनाया जा रहा है? ये सन 2015 से मनाया जा रहा है। इस बार आत्मनिर्भर अभियान के अंदर वोकल, दोस्तों ध्यान रखना, वोकल फॉर हैंडमेड। ठीक है दोस्तों, इस चीज का आपने ध्यान रखना है। 2015 में इसकी शुरुआत कहाँ? चेन्नई से हुई थी। कहाँ से हुई थी? चेन्नई से। और 2020 का ये कहाँ से होगा? ये होगा गुवाहाटी से। ठीक है दोस्तों, चलिए ये किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? ये कपड़ा मंत्रालय के अंदर आता है। और कपड़ा मंत्रालय के मंत्री कौन है? श्रीमती स्मृति ईरानी। कपड़ा मंत्रालय की स्थापना कब हुई थी? 1 अप्रैल 1999 के दिन। ठीक है दोस्तों, चलिए हम अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हमारा चौथा प्रश्न, उत्तर Railway की पहली व्यापार माला एक्सप्रेस ट्रेन दिल्ली से किस राज्य तक चलती है दोस्तों? चार ऑप्शन है, गुजरात, त्रिपुरा, केरला या आसाम। चलिए इसका सही जवाब है त्रिपुरा। कहाँ? नई दिल्ली से कहाँ, दिल्ली से कहाँ चलती है ये? त्रिपुरा तक के लिए। चलिए, पहली व्यापार माला express northern railway Delhi Kishanganj से जीरना त्रिपुरा, जैसा कि आप ये मैप में देख रहे हैं, किशनपुर से कहाँ? त्रिपुरा के। It covered a distance of 2360 kilometre. अगर हम देखें इसको, आप एरो में देख रहे हैं, यहाँ से यहाँ से एफसीआई के लिए फिरोजपुर, कहाँ दोस्तों? फिरोजपुर एफसीआई से गेहूं और चावल भर के ट्रेन चली। तो अगर हम फिरोजपुर से इसकी दूरी देखें तो ये है 2673 किलोमीटर, लेकिन दिल्ली से देखें तो ये है 2360 किलोमीटर। ठीक है, इसमें 46 डिब्बे, कितने दोस्तों? 46 डिब्बे लगे हैं। यह छोटे एवं मध्यम कारोबारियों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए हम अपने अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हाल में ही स्वच्छ भारत क्रांति नामक पुस्तक किसने लॉन्च की? ऑप्शन है श्री नरेंद्र मोदी, श्री गजेंद्र सिंह शेखावत, श्री रामनाथ कोविंद और श्री अमित शाह। दोस्तों इसका सही जवाब है श्री गजेंद्र सिंह शेखावत। चलिए देखते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं स्वच्छ भारत क्रांति, ठीक है, ये किसके द्वारा प्रकाशित है? डायमंड बुक्स के द्वारा। अब गजेंद्र सिंह शेखावत कौन है? ये केंद्रीय जल मंत्री हैं। साथ में स्मृति ईरानी बैठी हुई हैं जो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय से हैं, और साथ ही साथ है श्री परमेश्वरन अय्यर, ये जल शक्ति मंत्रालय में सचिव पद पर कार्यरत है। ठीक है दोस्तों, अब इन्हीं की एक पुस्तक है स्वच्छ भारत रेवोल्यूशन, स्वच्छ भारत रेवोल्यूशन, इसी का हिंदी अनुवाद है। क्या दोस्तों? इसी का हिंदी अनुवाद है स्वच्छ भारत क्रांति। इस चीज को याद रखना, स्वच्छ भारत रेवोल्यूशन का ही हिंदी अनुवाद क्या है? स्वच्छ भारत क्रांति। इसके लेखक कौन है? श्री परमेश्वरन अय्यर। ये कौन है? ये सचिव हैं। कहाँ? जल शक्ति मंत्रालय में। किसके द्वारा पब्लिश की गई है? डायमंड बुक्स। और इसमें है क्या? इसमें 35 निबंधों का संग्रह है। ठीक है दोस्तों, क्या है? 35 निबंधों का संग्रह है। चलिए, धन्यवाद दोस्तों। आई होप आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है, आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाकी लोगों को इसके बारे में बताएं ताकि उन्हें भी ये जानकारी मिल सके। धन्यवाद। जय हिंद।